मुजफ्फरपुर की एक लड़की ने यौन शोषण का एक केस दर्ज करवाया, जिसके बाद यह मामला काफ़ी चर्चा में है। हमारे साथ मुजफ्फरपुर के सिटी एसपी अवधेश दीक्षित हैं, जिनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे कि इस मामले के पीछे क्या सच्चाई है। सर, ये मामला आया, क्या सच्चाई है?
आ, इसी महीने दो जून को एक एफआईआर रजिस्टर हुआ था मुजफ्फरपुर में अहियापुर पुलिस स्टेशन में जिसमें एक लड़की ने आरोप लगाया था कुछ लोगों पे कि वो उनको नौकरी के नाम पे बुलाते हैं पैसा लेते हैं और उसका झांसा दे करके फिर यौन शोषण किया जाता है। तो हम लोगों ने कांड की गंभीरता को देखते हुए तुरंत उसमें एफआईआर दर्ज कर और जो मेन व्यक्ति है जिस पे वो आरोप लगा रही है उसको हम लोगों ने गिरफ्तार किया है गोरखपुर से। और जो मामला है, मामले की हम लोगों ने जब जांच की है तो उसमें ये चीज़ सामने आई है कि ये लड़की जो आरोप लगा रही है और लड़का जिसको हम लोग जेल भेजे हैं, जिस पर आरोप लगाया जा रहा है, दोनों एक कंपनी थी डीबीआर नाम की जो नोएडा बेस्ड है, इसमें लोग काम करते हैं। ये कंपनी पैन इंडिया लेवल पे काम करती है और इसमें लाखों की संख्या में लड़के लोग हैं या लड़कियाँ लोग हैं जो कॉल सेंटर पे जा कर के और डायरेक्ट सेलिंग करते हैं, मतलब कस्टमर को बोलते हैं, अपना प्रोडक्ट बेचते हैं। इनको मंथली टारगेट दिया जाता है। अ, उसी में दोनों आपस में मिले, अ, मिल करके दोनों साथ में काम किए, काफ़ी काफ़ी टाइम तक साथ में रहे, लिव इन रिलेशनशिप में रहे और फिर लड़की ने दोनों में कुछ डिस्प्यूट हुआ है शायद और उसको लेकर के फिर लड़की आकर के केस किया।
सर, जैसा कि आ, ये दोनों लिविंग में थे तो कहीं ना कहीं शादी को लेकर ये सब किया गया। रीज़न क्या था उस लड़की का, क्या ऐसा
अब रीज़न तो ये हम लोग अनुसंधान कर रहे हैं, लड़की से भी हम लोग पूछताछ कर रहे हैं, उसके जो कोलीग्स हैं या फिर उसकी जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनसे हम लोग पूछताछ करेंगे, इसका टेक्निकल सीडीआर वगैरह पे भी हम लोग काम करेंगे तो ज़्यादा क्लियर हो पाएगा। लेकिन आ, ये चीज़ हमको यौन शोषण वाली बात हम लोगों ने जितना लोगों से पूछताछ की है या फिर बात की है तो आ, बहुत लोगों का इंटरोगेशन हुआ है, तो हम लोग कहीं यौन शोषण वाला मैटर अभी तक इसमें सामने नहीं आया है। जो बताया जा रहा है कि सौ लोग दो सौ लड़कियां लाई जाती थी, उनका यौन शोषण होता था, तो ऐसा कहीं इस बात की सत्यता पे हम लोग अभी नहीं बोल सकते हैं। अभी तक हमको इसमें कोई भी प्रूफ नहीं मिले हैं, ना ही हमारे सामने सौ दो सौ लड़कियों का वो आया है कि सौ दो सौ लड़कियों के साथ में यौन शोषण हुआ हो या फिर ह्यूमन ट्रैफिकिंग हुई हो, उस तरह का भी हमारे पास में अभी तक कहीं भी एविडेंस नहीं मिला है।
सर, लड़के लड़कियां थी वहाँ पे, मतलब कितनी संख्या में लड़कियां थी?
इसमें हर सेंटर पे इनके चार सौ पाँच सौ के आसपास में लड़के लड़कियां रहते हैं जो अलग-अलग फ्लोर पे रहते हैं, एक साथ में काम करते हैं, कॉल सेंटर पे काम करते हैं। और इनका एक ह्यूमन, इनका एक, इनके ऑर्गेनाइजेशन में एक हायरार्की रहती है। उस हायरार्की की जो में जो सीनियर ऑफिसर, जो सीनियर लोग रहते हैं, उनमें से एक तिलक था। उनका टास्क रहता है कि जो अपने जूनियर्स हैं उनको मंथली टारगेट देते हैं और उसकी परफॉर्मेंस जब अच्छी नहीं रहती है तो उनको पनिशमेंट टाइप से कुछ ये लोग डिसिप्लिनरी एक्शन से मारपीट वगैरह भी करते हैं। तो जो वीडियो वायरल हुई है वो उसी से रिलेटेड है।
पनिशमेंट की वजह से।
हम्म।
सर, ये कहना कि टारगेट को लेकर ही हुआ है।
बोला जा सकता है, अभी तक के अनुसंधान में तो यही आया है कि टारगेट को लेके जो मारपीट होती है या फिर दोनों के बीच में एक रिलेशन था उसको लेके दोनों में झगड़ा हुआ था, और अभी तक यही चीज़ सामने आई है। और अभी और कोई लड़की हम लोग के सामने आई नहीं है। और हम लोगों ने, क्योंकि पिछले साल भी हम लोगों ने सेम कंपनी के ऊपर सेम ब्रांच में केस किया था, रेड हुई थी, उसमें भी हम लोगों को कहीं इस तरह का ह्यूमन ट्रैफिकिंग का या फिर यौन शोषण का कहीं भी प्रूफ नहीं मिला था।
सर ये Tilak Singh है, इसके बारे में क्या कहेंगे कि ये आ, मतलब इसका पूरा नेटवर्क है ये?
Tilak Singh इसमें एक एम्प्लॉय है जो इस कंपनी में काम करता है। इसका जो मेन आदमी वो मनीष सिन्हा है जो इस कंपनी का सीएमडी है।
सर उससे बातचीत हुई है, वो क्या होता है?
कौन?
मनीष सिन्हा से बात,
वो तो एक्यूज्ड है, उसको तो हमको पकड़ के जेल भेजना है अभी।
Tilak Singh की गिरफ्तारी हो रही है।
Tilak Singh की गिरफ्तारी हो गई है।